मैं डीडी मिश्रा, मौगर्वी राइबरैली का रहने वाला हूँ, इस समय योगी सरकार के गोबन्स की रक्षा हेत जो अध्यादेश पारी हुआ है, पारित हुआ है, उसके तहद संपूर किशान जिसके पास बचवा, बुड़ी गाएं और अनावस्चक जानवर जो है, वो छुट्टा छोर दिये है, और ऐसी स्थित में इस गाउं पर लगभग पच्चासों छुट्टा जाडवर किशानों की फसलों को नुक्षान कर रहे है, मैं स्वाइन इस से तरशित हूँ, अपने जानवरों के लिए चारा की फसले बोया था, रखवाली ना कर पाने के न जाते, उस सारी फसल नस्थो गई, अब धान की फसल पर, जो इस स्टेज में है, बाली निकल चुकी है, बाली निकल रही है, ये पचीश पचीश तीस तीस के जत्थे में दिन में नहीं, अब ये रात में अटाइक करके फसलों का नुक्षान कर रहे हैं, ऐसी स्थिती में कि अधान जैसी फसल को अगर इनुक्षान कर रहे हैं, तो बर्षीम है, आलू है, गेहू है, रभी की अन्य फसलों को तो ये पनपने ही नहीं देंगे, अईसी स्थित में, अईसी स्थित में सरकार को इस पर अतिसी कड़ा से कड़ा कदम उठाना चाहिए, अन्यता, गाउ म इतना आक्रोष फैला हुआ है, कि आगामी चुनाओ में, चुनाओ का बहिस्कार भी कर सकते हैं, और बीजेपी को एक भी वोट देने के पक्ष में नहीं रहेंगे, मेरा निवेदन है, जनित में, कि इन पशुओं के लिए चाहे गोशालाय बनाई जाए या इसकी ब्यवस् और रोंपड योगी सरकार पर किसानों का हो रहा है.